नमस्कार, मैं डॉक्टर शशिकांत नाग। आज की क्लास में मैं सौंदर्य शास्त्र के अंतर्गत में आपके सामने Abanindranath Tagore, Kalaguru Abnindra Nath Tagore जो बंगाल स्कूल के संस्थापक सदस्यों में से माने जाते हैं, उनके विषय में हम चर्चा करेंगे, उनके सौंदर्य शास्त्रीय विचारों के को जानेंगे। और ज्ञात हो कि Abanindranath Tagore जी ने भारत में जापानी कला के सम्मिश्रण से वास तकनीक का प्रारंभ किया था। कला की वास शैली, जल रंग की वास शैली के प्रणेता के रूप में भी हम Abanindranath Tagore को जानते हैं। इनके सौंदर्य शास्त्रीय विचारों को तो बहुत कम कलाकार लोग जान पाते हैं। आइए आज की इस कक्षा में विशेष रूप से हम उनके बारे सौंदर्य शास्त्रीय विचारों को बताने जा रहे हैं। Abanindranath Tagore के काम से बहुत कम लोग परिचित होंगे। Abanindranath Tagore आधुनिक भारत के महत्वपूर्ण चित्रकारों में से एक हैं। कला को लेकर उन्होंने बहुत कुछ लिखा और बोला है। सर आशुतोष मुखर्जी के बुलावे पर उन्होंने कलकत्ता विश्वविद्यालय के वागेश्वरी व्याख्यान माला के तहत में 1921 से लेकर के उन्नीस सौ उनतीस के बीच में कला से संबंधित लगभग 29 व्याख्यान दिए हैं। इन व्याख्यानों में, इन लेक्चरों में जगह-जगह पर उन्होंने कला को व्याख्यायित करने के लिए अक्सर कबीर के दोहे, पदों और विचारों का भी प्रयोग किया है। ये मैं बहुत अहम मसला बात बता रहा हूँ कि संत कबीर के दोहे को भी उन्होंने, उन्होंने प्रयोग किया। कला को समझाने के लिए सबसे ज़्यादा कबीर को उन्होंने उद्धृत किया है। क्या यह आश्चर्यजनक नहीं है? हिंदी समाज ने कबीर को कवि और समाज सुधारक के रूप में जरूर रेखांकित किया, पर उनकी कविता का एक पहलू कला भी हो सकता है, ऐसा कभी सोचा है आपने? नहीं सोचा होगा। तो आइए आज हम उसी के विषय में बात करते हैं ज्ञान से। मैं चाहूँगा कि आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा दें। अब आगे चलते हैं। कबीर के कला चिंतन को Abanindranath Tagore ने जिस रूप में देखा और रेखांकित किया, उससे भी मैं यहाँ उल्लेखित कर रहा हूँ। बहुत संक्षेप में थोड़ी बात बताऊंगा। पानी पियावत क्या फिरो, घर घर सायर बारी, तृष्णावंत जो होएगा पीवेगा झकमारी। इस श्लोक का, इस दोहे का संदर्भ है कि एक दिन कबीर ने देखा कि एक व्यक्ति चमड़े की थैली में भर भर कर नदी से शहर में पानी ला रहा है।
उस व्यक्ति को भय है कि किसी तरह नदी सूख न जाए, यह विशाल पृथ्वी नीरस हो गई है, इसलिए वह रस को बांटना चाह रहा है, पानी सबको पिलाना चाह रहा है। कवि ने उस व्यक्ति को पास बुलाकर, कबीर ने उस व्यक्ति को पास बुलाकर उपदेश देते हुए कहा ये पंक्तियां। Abanindranath Tagore अपने व्याख्यान माला में इसी पंक्ति का संदर्भ देते हुए कहते हैं कि इस प्रकार का आयोजन क्यों, जब घर घर में रस का सागर है तब ऐसा आयोजन क्यों। तृष्णा के जगने पर, मतलब प्यास के जगने पर वे स्वयं उत्तरदायी होकर अपनी तृष्णा को मिटाने का उपाय करेंगे, शांत करेंगे अपनी प्यास को बुझाने का। आप क्यों परेशान हैं? मूल बात है रस की तृष्णा, शिल्प की इच्छा हुई या नहीं। अब देखिए कला से वो कैसे जोड़ रहे हैं। रस की तृष्णा कलाकार के भीतर हुई या नहीं, शिल्प की इच्छा कलाकार के भीतर हुई या नहीं, उपयुक्त आयोजन हुआ या नहीं शिल्प के लिए या रस की तृष्णा को मिटाने के लिए, यह बिल्कुल सोचने का विषय नहीं है। विश्व भर में इस तृष्णा को मिटाने के लिए शिल्पकर्म, उसकी प्रयोग विद्या और उसके सूक्ष्म अति सूक्ष्म उपदेश, नियम, कानून आदि इतनी अधिक मात्रा में उपलब्ध हैं कि किसी न किसी मनुष्य के लिए यह संभव नहीं कि वह प्रत्येक का आयोजन कर सके। शिल्प को, रस को पाने के लिए आयोजन का थोड़ा सा भी अभाव है, ऐसा अपनी आदिम अवस्था में, असहाय अवस्था में भी मनुष्य ने नहीं कहा। उल्टा प्रयोजन होने पर आयोजन का कभी अभाव हुआ भी नहीं। मेरी बात समझ में आई आपको? थोड़ी सी क्लिष्ट लगी होगी, धारा प्रवाह बोल गया। फिर से मैं बात बोलता हूँ, जब हमारे पास चीज़ें उपलब्ध हैं तो व्यक्ति उसकी महत्ता को स्वीकार नहीं करता, लेकिन कोई व्यक्ति उपलब्धता होने पर भी उसका अतिशय प्रयोग करता है और कि नष्ट हो जाएगा, तो यह भी प्रकृति के नियमों के विरुद्ध है। जब जिसकी जो आवश्यकता पड़ेगी वो उसका उतना ही क्षरण करे। यहाँ पे अवनींद्रनाथ जी का वो उद्देश्य है कि कला के भीतर यदि कलाकार के अंतर्गत अंतर्मन में कला के प्रति तृष्णा का भाव जागृत हुआ या नहीं, यदि जागृत होगा तो वह स्वतः कला निर्मित का आयोजन करे, करेगा। इसी को यहाँ प्रागैतिहासिक कलाकारों ने हिरन के सींग, मछली के कांटे की बटाली, पत्थर की छोटी सी छुरी और थोड़ी सी गेरुआ मिट्टी, इन सब का इस्तेमाल करके विभिन्न तरह के नक्शे, विभिन्न शिल्प कला की रचना से पूरे पत्थरों को प्रमाणित किया है। इस प्रकार के अनेक संदर्भ का उल्लेख Abanindranath Tagore रेगुलर इस दौरान के व्याख्यानों में किए।
अवनींद्रनाथ शायद पहली बार भारत के मूलभूत सिद्धांतों की खोज के दौरान जापानी विद्वान ओकाकुरा के सहयोग से चीनी षडंग को देखा और चीनी सिद्धांत के संख्या तीन, चार और छः के अनुकरण के तीन सिद्धांत को उन्होंने अपनी पुस्तक बागेश्वरी शिल्प प्रबंधावली में भी स्थान दिया। इस संदर्भ में ज्ञात हो कि चीनी षडंग और भारतीय षडंग के साम्य से कलागुरु अवनींद्रनाथ ने भी षडंग पद्धति की रचना की थी, जो बागेश्वरी शिल्प प्रबंधावली का एक हिस्सा है। चीनी षडंग के सूत्र संख्या तीन में रूप के विषय में लिखा गया है। उसमें बताया गया है कि form in relation to object, यहाँ कलाकारों द्वारा रचित आकृतियां तथा प्रकृति में पाए जाने वाले वस्तुओं के रूप के बीच समन्वय की बात की गई है, उन दोनों में एकता की बात की गई है। इसी प्रकार चीनी षडंग के सूत्र संख्या चार के अनुसार कलाकारों के लिए रंग के चयन संबंधी विचार बताए गए हैं कि प्रकृति में पाए जाने वाले वस्तु के रंग के आधार पर कलाकृतियों में रंग का चयन होना चाहिए। चीनी षडंग के सूत्र संख्या छः को ललित कला के प्रशिक्षुओं के लिए, प्रशिक्षणार्थियों के लिए, विद्यार्थियों के लिए, अभ्यासियों के लिए आवश्यक बताया गया। इसमें लिखा हुआ है कि copy of the classical models, यानी शास्त्रीय कला के उदाहरणों का अनुकरण। ज़्यादातर भारत के कला महाविद्यालयों में भी जो पाठ्यक्रम है उसमें प्रायः थर्ड ईयर के पाठ्यक्रम में क्लासिकल कलाकारों की कृतियों की, अजंता की कृतियों की या फिर वेस्टर्न आर्टिस्टों की कृतियों की या हिंदुस्तान के श्रेष्ठ कलाकारों की कृतियों की अनुकरण करने के लिए कहा जाता है। यह उनके पाठ्यक्रम का हिस्सा रही है। विद्यार्थी लोग वास पद्धति में, टेम्परा पद्धति में, म्यूरल में, फ्रेस्को में, ऑयल चित्रण में इस प्रकार के अनुकरण का कार्य करते हुए सीखते हैं। लावण्य के संदर्भ में Abanindranath Tagore जी का स्पष्ट कथन है कि इसकी साधना अत्यंत जटिल है। सौंदर्य के प्रतिमान प्रतिस्थापित करना चित्रकार की अंतर्दृष्टि पर निर्भर है और इसके लिए चित्रकार, कवि, कलाकार सभी को निरंतर साधनारत रहनी चाहिए। षडंग के अतिरिक्त इन्होंने कवि मम्मट के काव्यशास्त्र के प्रथम अध्याय के प्रथम श्लोक की चर्चा भी कई स्थानों पर किया है।
इस श्लोक में लिखा है, नियतिकृत नियम रहिताम, नियतिकृत नियम रहिताम हलायदेकम इमं अनन्य परतंत्रताम, हलायदेकम इमं अनन्य परतंत्राम नवरस रुचिराम निर्मिति मा दधति भारतीर कर्वेर जयति। अर्थात नियति के द्वारा निर्धारित नियमों से रहित केवल आनंद मात्र स्वभाव वाली कवि की प्रतिभा को छोड़कर अन्य किसी के अधीन न रहने वाली नव रसों के योग से मनोहर काव्य सृष्टि की रचना करने वाली कवि की वाणी माँ भारती अर्थात माता सरस्वती सर्वोत्कृष्ट शालिनी है। इस श्लोक में अनन्य परतंत्रताम शब्द पर जोर देते हुए उन्होंने कहा है कि जैसे बंद पक्षी उड़ान भरने में असमर्थ हो जाता है, उन्मुक्तता पूरी नहीं होती है, इसी प्रकार कलाकार को जबरदस्ती कार्य करने के लिए विवश नहीं किया जा सकता। उसमें कला सृजन की स्वचेतना यदि स्फूर्त नहीं होती है तो बेकार है। कलाकार की अंतर्निहित चेतना ही उसे प्रेरित करती है और वह रचना धर्म के प्रति उन्मुख होता है। अवनींद्रनाथ के अनुसार व्यावसायिक कला और सृजनात्मक कला को पृथक करके नहीं देखा जा सकता। ललितम कला विद्याम का कालिदास के सम्यक ग्रंथ में भी उल्लेख मिलता है। अवनींद्रनाथ ने तीन प्रकार के कलाकार बताए हैं। अवनींद्रनाथ ने तीन प्रकार के कलाकार बताए हैं, कौन-कौन से हैं वो आप जानिए। पहली श्रेणी में उन्होंने वंश परंपरागत कलाकारों को रखा है, जिसमें पीढ़ी दर पीढ़ी दादा, पिता, पुत्र, पौत्र आदि क्रमशः कला विद्या सीखते हैं और उसे आगे बढ़ाते रहते हैं। दूसरे प्रकार के कलाकार निसर्ग प्रदत्त प्रतिभा के धनी होते हैं, ये स्वतः स्फूर्त कला के लिए क्रियाशील होते हैं। और तीसरे प्रकार की में इन्होंने आत्मदीक्षित कलाकारों को रखा, जो वह अभ्यास से कलाकर्म करते हैं। इसलिए कालिदास ने कहा है कि कलाकार का पहले परिचय कलाकार से होता है, तब उससे उसका परिणय होता है। जो कलाकार आत्मलीन होकर कार्य करता है वही कला का अधिकारी होता है। यहाँ पर Abanindranath Tagore शिल्प के अधिकार और अनाधिकार की बात करते हैं। वे कालिदास के संदर्भ लेते हैं और कहते हैं कि अंतर्मन से जो कार्य नहीं किए जाते वह नीरस होता है, उसमें बाह्य सौंदर्य तो होता है किंतु कला के तत्वों का अभाव होता है।
ऐसे लोग कला के अधिकारी नहीं होते। यहाँ पर पुनः अनन्य परतंत्रताम शब्द का भाव स्पष्ट होता है, अर्थात किसी के अधीन भी कार्य करने से अंतः प्रेरणा नहीं होती, इससे कला के प्रति रागात्मक संबंध विकसित नहीं होता। कला और योगी की साधना में भी इन्होंने क्षणिक तुलनात्मक अध्ययन भी किया है और उसका प्रयोग करते हुए भी इन्होंने उल्लेख किया है कि निरंतर साधनारत योगी अपनी साधना के द्वारा आनंद प्रदान करता है, किंतु कलाकार अपनी कला निर्मित के द्वारा आनंद प्राप्त करता है, प्रदान करता है। कलाकार आंख खोल कर ध्यान करते हैं, इससे हृदय में रसात्मकता आती है और कला चेतना जीवित रहती है। कलाकार स्वच्छंद होकर भी नए विषय एवं नई तकनीक से अनुशासन में रहकर कला निर्मित करता है। सहानुभूति से कला रचना करना चाहिए, ऐसा Abanindranath Tagore का कहना है। नालंब अति विस्तारेण अर्थात अति विस्तार करने से पर्याप्त तृप्ति नहीं होती, अर्थात कोई चीज़ संक्षेप में भी सुंदरता से व्यक्त किया जा सकता है। हमारे वैदिक साहित्यों में भी एक जगह उल्लेख है, बचपन में मैंने पढ़ा था, दीर्घ सूत्रता विनश्यन्ति, यानी कि किसी चीज़ को लंबा खींचने से भी नुकसान होता है। तो यहाँ पर अबनींद्रनाथ भी उसी को कह रहे हैं कि कम से कम रेखाओं में सुंदरतम भाव व्यंजना कलाकार को प्रस्तुत करना चाहिए। आगे वे कहते हैं कि आदाने क्षिप्रकारिता प्रतिदाने चिरायिता, अर्थात जैसे कलाकार प्रतिमा लक्षण का अध्ययन कर जान लेता है, किंतु कला अंकन के लिए फिर भी वह चिंतित होता है कि क्या बनाए, कैसे बनाए। इन्हीं सब बिंदुओं पर विचार के उपरांत वास्तविकता से दिन प्रक्रिया में कलाकार लगा रहता है, लगा रहता है कि काम करें। कला कौशल के लिए कलाकार की दृष्टि को प्रखर करने की आवश्यकता पर Abanindranath Tagore ने बल दिया है। कलाकार किसी भी कृति को देखने की अभिलाषा रखते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा वे अपनी कलात्मक दृष्टि को समृद्ध कर सकें। जग ओ, ओ जापानी विद्वान ओकाकुरा भी जगन्नाथपुरी के मंदिर के दर्शन के लिए छद्म रूप में कलाकार का धारण कर गए और कलाकृतियों का दर्शन किए। कलाकार अपनी कला के प्रति आस्था व श्रद्धा से कार्य करते हैं। केवल व्यावसायिक या प्रचारात्मक गतिविधियां कलाकार यदि करते हैं तो उसे शुद्ध नहीं माना जा सकता। कलाकार को परंपरा को ध्यान में रखकर नवीन सृष्टि करनी चाहिए। यह बात उन्होंने चीनी विद्वान सी हो के द्वारा लिखी गई षडंग के आधार पर कही।
सौंदर्य के लिए सरसता और सडंग इत्यादि का उल्लेख करते हुए इन्होंने इसे आवश्यक बताया और कहा कि तद रम्यम यत्र लग्नम यस धृतत, अर्थात जो हृदय में सुंदर लग जाए वही सुंदर है। इन्होंने रसिक होने की बात स्वीकार की है। कलाकार यदि रसिक होता है तो सुंदर से सुंदरतम रूप की कल्पना करने में अपना पूरा बल लगा देता है। इस प्रकार आप सभी लोगों ने संक्षेप में किंतु सारगर्भित रूप में जाना कि आचार्य Abanindranath Tagore के कला संबंधी विचार क्या रहे। नमस्कार, पुनः मुलाकात होगी।